पाठ 27 निबंध लेखन essay writing. निबंध ऐसे। निबंध का शाब्दिक अर्थ ठीक से बंधा हुआ, अर्थात सुगठित या सुव्यवस्थित। कहने का तात्पर्य यह है कि थोड़े से चुने हुए शब्दों में किसी विषय पर अपने विचार प्रकट करने को निबंध कहते हैं। निबंध के विषयों की कोई सीमा नहीं होती। किसी भी विषय पर निबंध लिखा जा सकता। निबंध के अंग, पार्ट्स ऑफ एसे। निबंध के निम्नलिखित अंग होते हैं। एक, भूमिका या प्रस्तावना। दो, विषय वस्तु अथवा वर्ण्य विषय। तीन, उपसंहार अथवा समापन। एक, भूमिका या प्रस्तावना, इंट्रोडक्शन। इस अंग में निबंध की भूमिका लिखी जाती है। इसमें लेखक यह बताता है कि वह विषय के बारे में क्या लिखना चाहता है। भूमिका संक्षिप्त होनी चाहिए। दो, विषय वस्तु अथवा वर्ण्य विषय, सब्जेक्ट मैटर। यह निबंध का मुख्य अंग है। यह उसका सबसे विस्तृत भाग होता है। इसमें लेखक अपने विचार उस विषय पर मनोरंजक शैली में प्रस्तुत करता है। तीन, उपसंहार अथवा समापन, कंक्लूजन। यह निबंध का अंतिम भाग है। उपसंहार सारगर्भित एवं उपदेश्य परक होना चाहिए। सीएनजी रूपरेखा। एक, भूमिका। दो, सीएनजी का लाभ। तीन, सीएनजी से जुड़ी समस्याएं। चार, वायु प्रदूषण। पांच, ईंधन दिवस। छह, उपसंहार। भूमिका। वायु प्रदूषण एक विकट समस्या है। वायु प्रदूषण से हमारा जीवन संकट में पड़ जाता है। वायु से हमारा जीवन चलता है, इसलिए यह जरूरी है कि हम इस वायुमंडल को स्वच्छ रखें। हम कम से कम प्रदूषण फैलाएं ताकि लोग शुद्ध वायु में श्वास ले सकें। गैस दो प्रकार की होती हैं। एक, प्राकृतिक दबाव गैस। दो, तरल प्राकृतिक गैस। इन दोनों का उपयोग वाहनों में ईंधनों के रूप में किया जाता है। सीएनजी को एक विशेष दबाव वाले सिलेंडर में 3000 से 3600 पाउंड प्रति वर्ग इंच दबाव पर तैयार किया जाता है। तरल प्राकृतिक गैस का निर्माण प्राकृतिक गैस को शुद्ध एवं ठंडा 2600 डिग्री फ़ारेनहाइट तक किया जाता है। सीएनजी का लाभ। सीएनजी कम खर्चीला है। सीएनजी के द्वारा वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है। दिल्ली में लगभग 80 सीएनजी पंप हैं। आम नागरिक जिनके पास वाहन हैं, वे भी अपने वाहन सीएनजी में परिवर्तित करवा रहे हैं, क्योंकि उन्हें इससे लाभ हो रहा है। सीएनजी से जुड़ी समस्याएँ। दिल्ली सरकार ने वायु प्रदूषण को रोकने के लिए एक ठोस कदम उठाया है, परंतु इसके साथ कुछ खामियाँ भी हैं। एक तो सीएनजी के उपकरण महँगे हैं एवं सीएनजी पंप पर्याप्त न होने के कारण लोगों को कई घंटे पंक्तियों में अपने वाहनों के साथ खड़ा होना पड़ता है। फिर भी यह एक ऐसा कदम है जिससे वायुमंडल में प्रदूषण की मात्रा को कम किया जा सकता है। मानव की सोच बदली है, जिसका परिणाम यह सीएनजी है। वायु प्रदूषण। वैसे तो भारतीय विभिन्न समस्याओं से जूझ रहे हैं, जैसे दहेज प्रथा, जाति प्रथा, अशिक्षा, बेरोजगारी आदि, जो आज तक खत्म नहीं हुई। इन्हीं सब समस्याओं में एक महत्वपूर्ण समस्या है वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण हमारी ही उपज है। वायु प्रदूषण के कारण हजारों लोग मौत के आगोश में चले जाते हैं। दिल्ली, मुंबई, कोलकाता एवं चेन्नई भारत के प्रमुख नगर हैं। मुंबई, कोलकाता एवं चेन्नई को मिलाने के बाद जितनी गाड़ियां मिलेंगी उतनी ही गाड़ियां दिल्ली में हैं। उन गाड़ियों से निकलने वाला धुआं हमारे फेफड़ों को हानि पहुंचाता है, जिससे जान भी चली जाती है। इसी समस्या का समाधान है सीएनजी। विदेशों में इसका प्रयोग 30 साल से किया जा रहा है। सीएनजी की यह विशेषता है कि कम जगह में ज्यादा गैस भरी जाती है, जिससे वाहन ज्यादा दूरी तय करते हैं। कुछ वाहन तरल दबाव वाले गैस का प्रयोग करते हैं, जिसका निर्माण प्राकृतिक गैस को शुद्ध एवं ठंडा करके 2600 डिग्री फ़ारेनहाइट तक किया जाता है।
ईंधन दिवस। भारत की राजधानी दिल्ली में चारों ओर वाहन ही वाहन हैं, जिसके कारण लोग आए दिन अस्थमा एवं अन्य वायु प्रदूषण जैसी बीमारियों से ग्रसित हैं। इस समस्या के समाधान के लिए दिल्ली सरकार ने उच्चतम न्यायालय के साथ मिलकर एक कानून पास किया, जिसमें कोई भी ऐसा वाहन जो नागरिक सेवा प्रदान करता हो, उसे सीएनजी का प्रयोग करना होगा। इस कानून को बड़ी सख्ती के साथ पालन किया गया एवं अनेक आंदोलनों के बावजूद इसमें कोई फेरबदल नहीं की गई। दिल्ली सरकार ने अप्रैल माह को ईंधन दिवस फ्यूल डे के रूप में मनाया ताकि इसका विस्तार ज्यादा से ज्यादा हो सके। इस कानून से जहां लोगों को नुकसान पहुंचा, वहीं अब दिल्लीवासी अपने वाहनों को सीएनजी में परिवर्तित करवा रहे हैं। दिल्ली में हर माह 25 प्रतिशत सीएनजी वाहन धारकों की वृद्धि हो रही है। दिल्ली में सर्वप्रथम नौ सीएनजी पंप थे, जो पिछले साल सैतालीस हो गए और गत साल के अंत तक 80 हो जाने की संभावना है। उपसंहार। सीएनजी से हमें बहुत फायदा भी पहुंचा है। सबसे पहले तो यह सबसे सस्ता ईंधन है और दूसरा, इससे लगभग पिचानवे प्रतिशत प्रदूषण कम किया जा सकता है। सीएनजी के द्वारा हमने प्रदूषण के कणों को कम कर दिया है। सीएनजी के द्वारा नए एवं आधुनिक प्रकार के उपकरणों की संरचना की जा रही है ताकि इसका उपयोग ज्यादा से ज्यादा किया जा सके। वन में जीवन निहित है। रूपरेखा एक, भूमिका दो, वन और पर्यावरण तीन, वृक्षों से लाभ चार, वृक्षों के कटने से हानियां पांच, वृक्षारोपण की योजना छह, उपसंहार। भूमिका। वन हमारी अपार संपदा है। ये हमारे जीवन के अभिन्न अंग हैं। इनमें ऐसी दुर्लभ वनस्पतियां सुरक्षित रहती हैं जो सारे संसार को स्वास्थ्य प्रदान करती हैं। प्राचीन काल से लेकर अब तक वृक्षों की पूजा करना हमारी संस्कृति रही है। ऐसा माना जाता है कि वृक्षों में देवी देवताओं का निवास होता है। तभी पीपल, बरगद, नीम, केला, तुलसी आदि बहुत ही पूज्य माने गए हैं।
वन और पर्यावरण। पर्यावरण संतुलन के लिए पृथ्वी पर 33 प्रतिशत वन होना आवश्यक है। वन वर्षा लाने में सहायक होते हैं तथा वर्षा के जल को अपने भीतर सोखकर बाढ़ के खतरे को कम करते हैं। वन भूमि के कटाव को भी रोकते हैं। इस प्रकार वन और पर्यावरण का गहरा संबंध है। वन सारे संसार को फल, फूल, हरियाली और शीतलता प्रदान करते हैं। वन हमारे द्वारा छोड़ी गई गंदी सांसों को कार्बन डाइऑक्साइड भोजन के रूप में ले लेते हैं और उसके बदले में हमें जीवनदायी ऑक्सीजन देते हैं। वनों में निवास करने वाले जीव जंतु भी प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने में सहायक होते हैं। इस प्रकार वन प्रत्यक्ष रूप से मानव को जितना देते हैं, परोक्ष रूप में उससे भी बढ़कर देते हैं। इसलिए हमारे पूर्वज वनों की देखरेख पुत्रों के समान किया करते थे। वृक्षारोपण से प्राप्त पुण्य की महिमा गाते हुए किसी कवि ने कहा है, प्याऊ के बैठाने से पुण्य पुत्रवत होए, वृक्ष लगाने से मिले पुण्यदास गुनी सोए। वृक्षों से लाभ। वृक्ष बड़े ही परोपकारी माने गए हैं। संस्कृत में कहा गया है, स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षाः। अर्थात वृक्ष स्वयं फल नहीं खाते क्योंकि ये परोपकारी हैं। वृक्षों से केवल फल फूल, ईंधन एवं भवन बनाने योग्य लकड़ी ही नहीं प्राप्त होती, बल्कि औषधि योग्य विभिन्न प्रकार की छाल, जड़, पत्ते आदि वस्तुएँ भी प्राप्त होती हैं। अनेक प्रकार के औद्योगिक उत्पादन के योग्य जैतून के तेल एवं अन्य पदार्थ भी वनों से प्राप्त होते हैं। वृक्षों की लकड़ी से फर्नीचर, संदूक, पेटी आदि वस्तुएँ बनती हैं। रस्सियाँ, चटाइयाँ भी वनस्पतियों से बनाई जाती हैं। इस प्रकार वन हमारे जीवन के लिए वरदान है। तभी कहा गया है, जीवनम निहितम वने। वृक्षों के कटने से हानियाँ। हमारा दुर्भाग्य है कि आज भारतवर्ष में केवल 23 प्रतिशत वन रह गए हैं। इसका कारण है वृक्षों की अंधाधुंध कटाई। मनुष्य ने तनिक से लोभ के कारण वनों को ही नहीं, अपितु वनों में रहने वाले जीव जंतुओं का भी वध कर डाला है।
परिणाम यह कि जीवों की कई प्रजातियाँ ही समाप्त हो गईं। हिंसक जानवर प्राकृतिक संतुलन की रक्षा करते हैं और मानव के उपकारक होते हैं। पक्षी कृषि में हानि पहुँचाने वाले कीड़ों को खा जाते हैं। इस प्रकार प्रकृति स्वयं ही संतुलन बनाए रखती है। परंतु वनों के विनाश के बाद क्या यह संतुलन रह पाएगा? वनों के काटने से प्रभाव यह हुआ है कि देश में अनावृष्टि होने लगी है। रेगिस्तान बढ़ने लगा, धूल भरी आंधियाँ चलने लगी, वातावरण दूषित होने लगा। इस प्रकार वनों को काटने से प्रदूषण की समस्या उत्पन्न हो गई है। वृक्षारोपण की योजना। हमारा यह कर्तव्य है कि अब तक वनों को जो हानियाँ पहुँच गई हैं, उसकी पूर्ति के लिए हरे भरे वृक्षों को काटने पर रोक लगानी चाहिए तथा अधिक से अधिक पौधे लगाए जाने चाहिए। वनों के संरक्षण एवं परिवर्धन का कार्य अब सरकार और जनता दोनों मिलकर कर रहे हैं। चिपको आंदोलन इस दिशा में क्रांतिकारी कदम है। शासन द्वारा वृक्ष काटने को अपराध घोषित कर दिया गया है। प्रतिवर्ष सरकार द्वारा वृक्षारोपण सप्ताह मनाया जाता है। अब तक करोड़ों वृक्षों का रोपण किया जा चुका है। उपसंहार, कहने का यह अभिप्राय नहीं है कि वृक्ष बिल्कुल काटे ही न जाएँ या उनसे प्राप्त लाभ लिया न जाए। यदि लेना भी है तो योजना बनाकर पुराने वृक्षों को ही काटा जाए और जितने काटे जाएँ, उससे दो गुना पहले ही लगा दिए जाएँ। यदि यह कार्य योजनाबद्ध तरीके से उत्साहपूर्वक किया जाए तो कुछ वर्षों में ही हम वृक्षों की कमी को पूरा कर लेंगे। इस प्रकार हम कह सकते हैं, वन से जीवन की रक्षा करनी चाहिए और फिर जीवन से वन की रक्षा होनी चाहिए। मनुष्य को वन नहीं काटने चाहिए, क्योंकि जीवन की सत्ता वन में ही निहित है। दैनिक जीवन में विज्ञान। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, विज्ञान का अर्थ और महत्व। तीन, विज्ञान का योगदान। क, चिकित्सा के क्षेत्र में। ख, कृषि के क्षेत्र में। ग, वैज्ञानिक उत्पादन के क्षेत्र में। घ, मनोरंजन के साधनों के क्षेत्र में। न, गृहस्थी के क्षेत्र में। च, यातायात व परिवहन के क्षेत्र में। छह, संचार के क्षेत्र में। चार, विज्ञान से हानि। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। विज्ञान के विकास के कारण ही पहले के जनजीवन में और आजकल के जनजीवन में जमीन आसमान का अंतर आ गया है। विज्ञान ने बड़े-बड़े उद्योगों को जन्म दिया है। यातायात, संचार, चिकित्सा और श्रम के क्षेत्र में विज्ञान ने अभूतपूर्व सुविधाएं प्रदान की हैं। विज्ञान का अर्थ और महत्व। विज्ञान शब्द से तात्पर्य है विशेष ज्ञान, ऐसा ज्ञान जो तर्क, प्रमाण और ज्ञान पर आश्रित हो। विज्ञान के आधार पर किसी भी घटना का सही ढंग से विश्लेषण किया जा सकता है। इसके द्वारा हमें वास्तविक स्थिति का ज्ञान हो जाता है। आज सभी क्षेत्रों में विज्ञान का प्रवेश है। वैज्ञानिक साधनों के फलस्वरूप आज सारा विश्व एक परिवार के समान हो गया है। कोई भी घटना मिनटों सेकंडों में पूरे संसार में फैल जाती है। विज्ञान का योगदान। आज दैनिक जीवन में निम्नलिखित क्षेत्रों में विज्ञान का पूर्ण प्रभाव दिखाई पड़ता है। क, चिकित्सा के क्षेत्र में। विज्ञान ने चिकित्सा के क्षेत्र में जो सुविधाएं प्रदान की हैं, उसके लिए संपूर्ण मानव जगत विज्ञान का ऋणी है। आज मनुष्य के रोगों पर नियंत्रण प्राप्त कर लिया गया है। शरीर के आंतरिक भागों का एक्सरे करके बीमारी की जानकारी प्राप्त हो जाती है, जिससे सही समय पर उचित इलाज किया जा सकता है। यही कारण है कि आज मृत्यु दर में काफी कमी आ गई है। पोलियो, चेचक जैसी बीमारियों के विरुद्ध अभियान चलाकर जनजीवन को सुरक्षित बनाया जा रहा है। ख, कृषि के क्षेत्र में आज निरंतर जनसंख्या बढ़ती जा रही है। फलस्वरूप उनके लिए अन्न की आवश्यकता भी बढ़ती जा रही है। भूमि तो सीमित ही है। इस आवश्यकता की पूर्ति में विज्ञान का बहुत बड़ा योगदान है। ट्रैक्टर, ट्यूबवेल, थ्रेशर आदि यंत्रों की सहायता से कृषि कार्य आसान हो गए हैं और अन्न उत्पादन में वृद्धि हुई है। ग, वैज्ञानिक उत्पादन के क्षेत्र में जब बिजली का आविष्कार नहीं हुआ था, तब न स्वचालित मशीनें थीं, न ही रातें प्रकाशमान थीं।
रात होते ही चारों तरफ़ घना अंधेरा छा जाता था। आज बिजली के आविष्कार से रात और दिन एक समान हो गए हैं। दूरदर्शन, रेडियो, टेलीफोन, इंटरनेट और उपग्रह संचार से सारा विश्व मानो जुड़ सा गया है। यह सब विज्ञान की ही देन है। घ, मनोरंजन के साधनों के क्षेत्र में। मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताओं, रोटी, कपड़ा और मकान के अलावा विज्ञान ने मनोरंजन के क्षेत्र में भी बहुत योगदान दिया है। Radio, television, cinema, video, audio आदि मनोरंजन के साधन तो विज्ञान की कृपा से ही प्राप्त हुए हैं। यदि ये साधन न होते तो मानव जीवन में नीरसता रहती। न, गृहस्थी के क्षेत्र में विज्ञान द्वारा प्राप्त सुविधाएँ तो गृहस्थी के क्षेत्र में वरदान स्वरूप हैं। कपड़े धोने की मशीन, प्रेस, पंखा, cooler, heater, geyser, mixie, TV, fridge आदि ने गृहस्थ जीवन को सुविधाजनक बना दिया है। कम से कम समय में अधिक से अधिक कार्य को पूरा किया जा सकता है। आज न जाड़े के मौसम में कड़कती ठंड सहने की आवश्यकता है और न ही गर्मी के मौसम में असहनीय गर्मी सहने की आवश्यकता है। च, यातायात व परिवहन के क्षेत्र में। यातायात के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई है। पहले जिन यात्राओं को पूरा करने में लंबा समय लगता था, वह रेल, मोटरों और वायुयान के द्वारा बहुत आसानी से कम समय में पूरी की जाती है। पृथ्वी ही नहीं, आज मनुष्य वैज्ञानिक साधनों के द्वारा चंद्रमा पर भी पहुँच गया है। छह, संचार के क्षेत्र में। संचार के क्षेत्र में तो विज्ञान ने क्रांति ही ला दी है। अब दूर बैठे लोगों से टेलीफोन के ज़रिए घंटों बातें कर सकते हैं। पेजर, फैक्स, सेल्युलर, टेलीग्राम ने तो दुनिया की दूरी को कम कर दिया है। विज्ञान से हानि। विज्ञान के वरदानों से हमें लाभ के साथ साथ हानि भी प्राप्त हुई है। जिस कार्य को करने के लिए मनुष्यों की श्रम की आवश्यकता होती थी, उसे आज मशीनें कर देती हैं। अतः संसार में बेरोजगारी बढ़ रही है। जिन परमाणु बमों का आविष्कार कर लिया गया है, उससे मानव जीवन ही खतरे में पड़ गया है। पर्यावरण प्रदूषण बढ़ता ही जा रहा है। इस प्रकार विज्ञान वरदान के साथ साथ अभिशाप भी बन गया है। सावधान मनुष्य, यदि विज्ञान है तलवार तो इसे दे फेंक तजकर मोह स्मृति के पार। उपसंहार, आज मनुष्य को आवश्यकता है अपने विवेक जागृत करने की।
जिससे वह विज्ञान के लाभ को ग्रहण कर सके तथा अभिशप्त रूप को त्याग सके। विज्ञान की विशेषताओं को देखते हुए कहा जा सकता है कि हम विज्ञान के ऋणी हैं। प्रदूषण की समस्या और समाधान। रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, प्रदूषण का अर्थ। तीन, प्रदूषण का कारण। चार, प्रदूषण के प्रकार। क, जल प्रदूषण। ख, वायु प्रदूषण। ग, ध्वनि प्रदूषण। घ, मृदा प्रदूषण। न, आणविक प्रदूषण। पाँच, प्रदूषण दूर करने के उपाय। छह, उपसंहार। प्रस्तावना। विश्व में समस्त प्राणी अपने जीवन यापन हेतु पर्यावरण पर आश्रित रहते हैं। प्रकृति पर्यावरण के संतुलन में सहायक है, लेकिन आज मनुष्य सुख समृद्धि और वैभव की आकांक्षा के कारण प्रकृति से छेड़छाड़ कर रहा है, जिससे पर्यावरण असंतुलित हो रहा है। इस असंतुलन के कारण अनेक नवीन समस्याएं हमारे सामने उपस्थित हो गई हैं। इन्हीं समस्याओं में एक प्रमुख समस्या है प्रदूषण। प्रदूषण का अर्थ। प्रदूषण का अर्थ है दूषित होना। जब हमारी चारों तरफ फैले वातावरण में प्राकृतिक असंतुलन हो जाता है, अर्थात शुद्ध जलवायु में दूषित तत्वों का समावेश हो जाता है, तो यह संपूर्ण मानव जगत के लिए अत्यंत हानिकारक होता है। पशु पक्षी, मानव अपने सांस के द्वारा ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं तथा पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। इस प्रकार चर और अचर प्राणी अपनी श्वास क्रिया से एक दूसरे को जीवन दान देते रहते हैं। वायुमंडल में इन गैसों का संतुलित अनुपात जब गड़बड़ाता है तो इसे पर्यावरण प्रदूषण की समस्या कहा जाता है। प्रदूषण का कारण। जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण है। मनुष्य जैसे जैसे विकास करता जा रहा है, प्राकृतिक वातावरण में असंतुलन उत्पन्न करता जा रहा है। आज हमारे भवन स्वच्छ और वातानुकूलित हैं, लेकिन हमारा पर्यावरण दूषित हो रहा है।
वातावरण को प्रदूषित करने में मनुष्य स्वयं जिम्मेदार है। वह आकाश, वायु, पृथ्वी का तेज़ी से दोहन कर रहा है। पेड़ पौधों को निरंतर काटता चला जा रहा है। फलतः वायुमंडल में निरंतर कार्बन डाइऑक्साइड का अनुपात बढ़ता जा रहा है। अगर यही क्रम रहा तो समस्त मानव जगत का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। प्रदूषण के प्रकार। प्रदूषण निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। क, जल प्रदूषण। आज मनुष्य औद्योगिक क्षेत्र में निरंतर उन्नति कर रहा है, लेकिन औद्योगिक और रासायनिक कचरों को जल में प्रवाहित कर रहा है, जिससे जल प्रदूषित होता जा रहा है। वही जल खेतों की सिंचाई हेतु प्रयोग किया जा रहा है। इससे उत्पन्न फ़सलें हमारे लिए हानिकारक हैं। ख, वायु प्रदूषण। कारखानों, बस, मोटरों आदि से निकलने वाला धुआँ वातावरण में वायु को प्रदूषित कर रहा है, अर्थात वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है। इससे अनेक रोग उत्पन्न हो रहे हैं। वनों का अंधाधुंध कटना भी वायु प्रदूषण का मुख्य कारण है, क्योंकि हमारे द्वारा छोड़ी गई कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करके पौधे वातावरण में संतुलन स्थापित करते हैं। ग, ध्वनि प्रदूषण। जनसंख्या की अत्यधिक वृद्धि के कारण चारों तरफ़ कोलाहल का वातावरण रहता है। वाहनों, लाउडस्पीकरों, मशीनों के शोर से ध्वनि प्रदूषण बढ़ता जा रहा है। मनुष्य की सुनने की क्षमता कम होती जा रही है। रक्तचाप, मानसिक रोग, बहरापन, अनिद्रा जैसी भयंकर बीमारियाँ ध्वनि प्रदूषण के कारण ही बढ़ती जा रही हैं। घ, मृदा प्रदूषण। अपनी आकांक्षाओं की पूर्ति हेतु मनुष्य वनों को निरंतर काटता चला जा रहा है। वर्षा होने पर जल अपने साथ भूमि की उर्वरा शक्ति को ले जाती है। मनुष्य रासायनिक खादों का प्रयोग करके कम समय में अधिक अन्न पैदा कर रहा है, जिससे मृदा मिट्टी प्रदूषित होती जा रही है तथा जो फ़सल पैदा होती है वह भी पौष्टिक नहीं रहती। न, आणविक प्रदूषण। विज्ञान ने एक ओर जहाँ मनुष्यों को सुविधाएँ दी हैं, वहीं समस्याएँ भी दी हैं। परमाणु परीक्षण वायुमंडल में रेडियोधर्मी प्रदूषण फैलाता है।
जिससे अनेक बीमारियाँ उत्पन्न हो रही हैं। प्रदूषण दूर करने के उपाय। प्रदूषण रोकने के लिए सबसे पहले इसके प्रमुख कारण जनसंख्या वृद्धि पर रोक लगानी होगी। वनों को काटने से रोका जाए और अधिक से अधिक वृक्ष लगाए जाएँ। अवशिष्ट पदार्थों को जल में न विसर्जित किया जाए। सरकार को परमाणु विस्फोटों पर भी रोक लगाना चाहिए। इन उपायों पर यदि सभी अपना कर्तव्य समझकर अमल करें तो प्रदूषण की समस्या काफ़ी हद तक कम हो सकती है। उपसंहार। अत्यंत हर्ष की बात है कि आज भारत में लोग प्रदूषण के प्रति सजग हो गए हैं। 5 जून उन्नीस सौ सत्तावन को संपूर्ण विश्व में पर्यावरण दिवस मनाया गया, परंतु आवश्यकता है प्रत्येक मनुष्य को जागृत होने की, तभी इस समस्या का समाधान हो सकता है। छात्रों में व्याप्त अनुशासनहीनता। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, विद्यालयों में अनुशासनहीनता और उसके कारण। क, अव्यवहारिक शिक्षा नीति। ख, छात्रों में श्रद्धा व भय का अभाव। ग, टीवी व चलचित्रों का प्रभाव। तीन, अनुशासनहीनता दूर करने के उपाय। चार, उपसंहार। प्रस्तावना। अनुशासन शब्द का अर्थ है नियंत्रण में रहना। जहाँ पर नियंत्रण रहता है वहाँ सभी कार्य सुचारू रूप से संपन्न होते हैं। मनुष्य पर समाज का नियंत्रण है, नदियों पर तटों का नियंत्रण है। अनुशासन में रहने पर ही मनुष्य अपने गंतव्य को प्राप्त कर पाता है। इस संबंध में किसी ने कहा है, अनुशासन की लगाम जब घोड़े के मुँह में लगी हुई होती है तभी वह ठीक से चलता है। बिना अंकुश का हाथी और अनुशासन रहित समाज विनाश की ओर जाते हैं। छात्रों के लिए अनुशासन आवश्यक है, तभी वह विद्या प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं। लेकिन आज समाज में छात्रों में अनुशासनहीनता बढ़ती जा रही है। विद्यालयों में अनुशासनहीनता और उसके कारण। आजकल विद्यालयों में छात्रों को अनुशासन में रखना एक समस्या बन गई है। अनुशासनहीनता के निम्नलिखित कारण हैं। क, अव्यवहारिक शिक्षा नीति।
भारत में जिस शिक्षा नीति का निर्धारण किया गया है, उससे छात्र निराश व असंतुष्ट हैं। छात्रों के शारीरिक व मानसिक दोनों प्रकार के विकास पर ध्यान नहीं दिया जाता है। परीक्षा प्रणाली भी ऐसे हैं जिससे विद्यार्थियों की योग्यता की सही ढंग से जांच नहीं हो पाती। प्रायः विद्यार्थी परीक्षाओं में नकल करते पकड़े जाते हैं। परीक्षकों के पास जाकर वे नंबर बढ़वा लेते हैं। इससे परीक्षा के क्षेत्र में भ्रष्टाचार और विद्यालयों में अनुशासनहीनता बढ़ती है। ख, छात्रों में श्रद्धा व भय का अभाव। प्राचीन काल में छात्र और अध्यापक के बीच संबंध मधुर थे। छात्र अध्यापक का सम्मान करते थे, उनकी आज्ञा का पालन करते थे, जिसके कारण अध्यापक भी छात्रों के प्रति स्नेह रखते थे। लेकिन आजकल छात्रों की अध्यापकों के प्रति श्रद्धा नहीं रह गई है और अध्यापक भी केवल वेतन के लिए पढ़ाते हैं। पहले छात्र अध्यापकों से डरते थे, लेकिन आजकल के उद्दंड छात्रों से तो प्राचार्य और अध्यापक ही डरते हैं। इस प्रकार अनुशासनहीनता बढ़ती ही जा रही है। इसमें अध्यापक एवं छात्र दोनों का दोष है। ग, टीवी व चलचित्रों का प्रभाव। आजकल टीवी पर प्रसारित होने वाले कार्यक्रमों का छात्रों पर कुप्रभाव पड़ रहा है। वे समस्त बुराइयों को ग्रहण कर लेते हैं। चलचित्रों से वे केवल फैशन परस्ती को ही ग्रहण करते हैं। उनके विचार दूषित हो रहे हैं। इस प्रकार छात्रों में अनुशासनहीनता बढ़ती जा रही है। अनुशासनहीनता दूर करने के उपाय। अनुशासनहीनता दूर करने के लिए सर्वप्रथम छात्रों में व्याप्त असंतोष के कारण शिक्षा के स्तर में सुधार करना होगा। पाठ्यक्रम इस तरह निर्धारित किया जाए कि छात्रों का शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक तथा आध्यात्मिक विकास हो। इसके साथ ही पढ़ने के बाद उन्हें कोई रोजगार प्राप्त हो सके जिससे जीवन निर्वाह कर सके। छात्रों को नैतिक मूल्यों की महत्ता बताई जाए जिससे वे अपने से बड़ों का सम्मान करें तथा अपनी जिम्मेदारियों को समझें। टीवी चलचित्रों में दिखाए जाने वाले कार्यक्रम शिक्षाप्रद होने चाहिए। अभिभावकों को अपने बच्चों को प्यार से सही गलत का समुचित ज्ञान कराना चाहिए। अनुशासनहीनता की समस्या का समाधान अभिभावक, अध्यापक तथा छात्र मिलकर ही कर सकते हैं। इन सभी को अपने आचरण में सुधार लाना होगा। इस प्रकार उद्देश्यपूर्ण शिक्षा व्यवसायिक शिक्षा एवं व्यवहारिक शिक्षा तथा शिक्षक दायित्व ही अनुशासनहीनता की समस्या को कम कर सकते हैं। उपसंहार, देश का भविष्य आज के युवा वर्ग पर ही निर्भर है। यदि विभिन्न क्षेत्रों में व्याप्त असंतोष को कम नहीं किया गया तो हम लोग इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते कि आने वाले दिनों में देश का क्या होगा। इसलिए अनुशासनहीनता की समस्या का समाधान शीघ्र ही ढूंढना चाहिए। सरकार को शिक्षा नीति में आवश्यकता अनुसार परिवर्तन करना होगा। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा है, छात्रों में जो कुछ अतिरिक्त शक्ति है, उसे दूसरे साधनों की ओर मोड़ दिया जाए तो अनुशासनहीनता की समस्या सुलझ सकती है। कंप्यूटर के बढ़ते चरण, रूपरेखा। एक, प्रस्तावना। दो, कंप्यूटर के क्षेत्र और कार्य। तीन, चित्रांकन व गणना की सुविधा। चार, कंप्यूटर और दूरसंचार। पाँच, बैंक व रेलवे के क्षेत्र में। छह, उपसंहार। प्रस्तावना, मनुष्य एक अत्यंत जिज्ञासु प्राणी है। वह सदैव विभिन्न खोजों में तत्पर रहता है। वह एक के बाद एक नए नए आविष्कार कर रहा है। मनुष्य को आवश्यकता महसूस हुई एक ऐसे यंत्र की जिससे वह कम मेहनत और कम समय में अधिक से अधिक कार्य कर सके। अतः चार्ल्स बैबेज ने कंप्यूटर का आविष्कार किया। आज कंप्यूटर उन सभी कार्य को करने लगा है जो पहले मनुष्य किया करता था। कंप्यूटर के क्षेत्र और कार्य। आज शिक्षा, व्यवसाय, शासन प्रशासन सभी क्षेत्रों में कंप्यूटर का चलन है। देश की सुरक्षा प्रणाली की दृढ़ता के लिए भी कंप्यूटर अनिवार्य है। आज कच्चे माल की खरीद में, सामग्री नियोजन में, सामग्री सूची नियंत्रण में, अनाज भंडार में भी कंप्यूटर का उपयोग होने लगा है। 21वीं शताब्दी पूर्णतया कंप्यूटर शताब्दी होगी। ऐसा लगता है कि आने वाले समय में हमारी प्रत्येक कार्य का निर्धारण कंप्यूटर ही करेगा। चित्रांकन व गणना की सुविधा। आज कंप्यूटर के ज़रिए कागज़ पर बनाए गए चित्र को हम कंप्यूटर स्क्रीन पर देख सकते हैं। आवश्यकता अनुसार उसे छोटा बड़ा कर सकते हैं। चित्र को कंप्यूटर में संग्रह करके रखा जा सकता है। कंप्यूटर के द्वारा अंतरिक्ष के चित्रों का विश्लेषण कार्य भी कंप्यूटर के द्वारा किया जा रहा है। गणना के क्षेत्र में कंप्यूटर का विशेष महत्व है। यह लाखों करोड़ों की गणनाएँ पलक झपकते ही कर देता है।
जिन गणनाओं को मुनीम, लेखपाल तथा अन्य लोग दिन रात परिश्रम करके करते थे, फिर भी प्राय गलतियाँ हो जाती थीं। उन्हें कंप्यूटर तुरंत कर देता है। बैंक का लेखा जोखा रखना भी इसके द्वारा सुलभ हो गया है। कंप्यूटर और दूरसंचार। कंप्यूटर ने संचार के क्षेत्र में भी क्रांति उत्पन्न कर दिया है। आज टेलीफोन, फैक्स, मोबाइल और इंटरनेट के माध्यम से मानो सारा संसार एक हो गया है। घर बैठे ही विश्व के किसी भी कोने में बैठे व्यक्ति से तुरंत बात की जा सकती है। कोई भी लिखित सामग्री तुरंत ही जहाँ चाहें वहाँ भेज सकते हैं। अपने प्रधान कार्यालय में बैठे बैठे ही फैक्ट्रियों में होने वाले कार्यों का पता लगाया जा सकता है। बैंक व रेलवे के क्षेत्र में कंप्यूटर के कारण आज बैंक का कार्य सुलभ हो गया है। पहले विभिन्न फाइलों को संभाल कर रखना, फिर उसे ढूंढना एक समस्या थी। आज फाइल का स्थान फ्लॉपी और सीडी ने ले लिया है और आसानी से रिकॉर्ड रखे जा सकते हैं। इसी प्रकार खेल के क्षेत्र में भी सुविधाएँ प्राप्त हुई हैं। पहले टिकट बुक कराने के लिए कितनी लंबी लाइन लगानी पड़ती थी, लेकिन आज यह कार्य अत्यंत सुलभता से पूरा किया जा सकता है। इसके अलावा चिकित्सा के क्षेत्र में, रक्षा उपकरणों के क्षेत्र में, मुद्रण में, डिजाइनिंग आदि में कंप्यूटर का महत्वपूर्ण योगदान है। उपसंहार, आज कंप्यूटर जगत में भारत की स्थिति सराहनीय है। कंप्यूटर हमारे लिए वरदान सिद्ध हुआ है। वह दिन दूर नहीं जब भारत कंप्यूटर तकनीक में विश्व का मार्गदर्शक होगा। कंप्यूटर का चरण सभी क्षेत्रों में फैला है, लेकिन अकेला कंप्यूटर कुछ भी नहीं कर सकता जब तक उसके पीछे मानव मस्तिष्क न हो। परहित सरसी धर्म नहीं भाई। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, परोपकार का अर्थ। तीन, प्रकृति में परोपकार। चार, परोपकार के उपाय। पाँच, परोपकार से लाभ। छह, उपसंहार। प्रस्तावना। यह सूक्ति परक वाक्य रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने कहा है, जिसका अर्थ है, हे भाई, परोपकार से बढ़कर मनुष्य के लिए अन्य कोई धर्म नहीं है।
मनुष्य को समाज में रहने के लिए दूसरों के सहयोग की आवश्यकता होती है, क्योंकि अकेला मनुष्य किसी भी तरह से जीवन यापन नहीं कर सकता है। जब से सृष्टि की रचना हुई है, तब से यह सहयोग का कार्य भी शुरू हो गया है। जब परस्पर सहायता से लोगों का जीवन सुचारू रूप से चलने लगा तो लोगों ने परोपकार के महत्व को जाना। परोपकार का अर्थ, परोपकार दो शब्दों से मिलकर बना है, पर उपकार अर्थात दूसरों की भलाई के बारे में सोचना, दूसरों के लिए कार्य करना अत्यंत महान गुण है। ऐसे मनुष्य संसार में कठिनाई से प्राप्त होते हैं जो दूसरों की भलाई के विषय में सोचते हैं। मनुष्य का सबसे बड़ा धर्म है कि वह समाज में रहने वाले सभी लोगों के हित का ध्यान रखे। केवल अपना स्वार्थ पूर्ण करना मनुष्यता नहीं है। प्रकृति में परोपकार केवल मनुष्यों में ही नहीं, वरन प्रकृति के प्रत्येक कण कण में परोपकार की भावना विद्यमान रहती है। वृक्ष अपना फल स्वयं नहीं खाते हैं, दूसरों के लिए ही धारण करते हैं। नदियां अपना जल स्वयं नहीं पीती हैं। रहीम दास जी ने कहा है, तरुवर फल नहीं खात है, नदी न संचे नीर, परमारथ के कारणे साधुन धरा शरीर। इसी प्रकार सूर्य उदित होता है और सारे संसार को प्रकाश से भर देता है। चंद्रमा भी हमसे कुछ लेता नहीं, बल्कि हमेशा देता ही है। इस प्रकार हम देखते हैं कि संपूर्ण प्रकृति हमें निस्वार्थ समर्पण का संदेश देती है। परोपकार के उपाय। मनुष्य को समाज में रहते हुए अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। अतः उस समय मनुष्य की सहायता करना परोपकार है। भूखे, गरीबों, निर्धनों की सहायता करना बहुत बड़ा परोपकार है। गरीब बच्चों को पढ़ाई के लिए सुविधा देना भी एक परोपकार का कार्य है। विद्यालय खोलना, अस्पताल खोलना, रोगी की सेवा करना आदि परोपकार के अच्छे उदाहरण हैं। परोपकार से लाभ। परोपकार एक स्वार्थ रहित कार्य है। इससे आत्मिक शांति मिलने के साथ-साथ अनेक कार्य भी होते हैं। समाज में सम्मान की प्राप्ति होती है। परोपकार करने वाले व्यक्ति का अंतःकरण पवित्र तथा उज्जवल हो जाता है। उसके मन में सदैव यह भावना रहती है कि वह अपने कर्तव्यों को भली भांति पूरा कर रहा है। महर्षि दधीचि, शिवी, कर्ण जैसे अनेक परोपकारी व्यक्तियों ने परोपकार के कारण ही अपने शरीर का त्याग किया। वे आज मरकर भी जीवित हैं।
महात्मा गांधी को परोपकार करने से जो सम्मान मिला, हरिश्चंद्र, भगत सिंह, बुद्ध को जो आदर मिला, क्या वह एक सामान्य व्यक्ति को मिल सकता है? कदापि नहीं। उपसंहार। परोपकार करते समय हमें इस बात का ध्यान अवश्य रखना चाहिए कि क्या वास्तव में उस व्यक्ति को सहायता की आवश्यकता है, क्योंकि अगर किसी दुराचारी पर दया की जाए तो अत्याचार ही बढ़ेगा। संसार में परोपकार सबसे बड़ा धर्म है। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है, परहित सरसी धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। मैथिली शरण गुप्त जी ने कहा है, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। समय का सदुपयोग। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, समय का सदुपयोग। तीन, समय के सदुपयोग से लाभ। चार, समय के दुरुपयोग से हानि। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। समय चलायमान है, यह निरंतर चलता रहता है, इसे पकड़कर रखा नहीं जा सकता। जो मनुष्य इसके महत्व को समझते हैं वही उन्नति की ओर अग्रसर होते हैं, परंतु जो मनुष्य समय का सदुपयोग नहीं करते वे बाद में पछताते हैं। इस विषय में यह सूक्ति प्रसिद्ध है, का वर्षा जब कृषि सुखाने, समय चूकी पुनि का पछताने। समय का सदुपयोग। समय के सदुपयोग से तात्पर्य है कि सभी कार्य निश्चित समय पर किया जाए, क्योंकि यदि कोई कार्य उचित समय पर न किया जाए तो बाद में कार्य करने से कोई लाभ नहीं होता। जैसे यदि स्टेशन पर हम देर से पहुंचे और गाड़ी छूट जाए तो लाख कोशिश करने पर भी वह गाड़ी हमें नहीं मिल सकती। विदेशों में लोग समय को पकड़ कर रखते हैं, अर्थात हर क्षण का उपयोग करते हैं, इसलिए आज उन्नति के उच्च शिखर पर आसीन है। परंतु भारत में प्रायः लोग समय के महत्व को नहीं समझते हैं। इसी कारण स्वतंत्रता के इतने वर्षों पश्चात भी हम उन्नति नहीं कर पाए हैं जितनी की करनी चाहिए थी। समय के सदुपयोग से लाभ। समय का उचित उपयोग करके मनुष्य जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर सकता है। जो व्यक्ति समय का सम्मान करते हैं, समय उनका सम्मान करता है। हमें महात्मा गांधी के आदर्शों पर चलना चाहिए। वे एक मिनट की देरी को भी देरी मानते थे। जिस कार्य के लिए जो समय उपयुक्त है, वह कार्य उसी समय पूरा करना चाहिए। समय एक ऐसा अनमोल धन है जो अमीर गरीब सभी के पास होता है। अतः इस धन का प्रयोग सभी लोग करते हैं। इसका उपयोग करने से मनुष्य में आत्मविश्वास का गुण पैदा होता है। परंतु सभी मनुष्यों को यह ध्यान अवश्य रखना चाहिए कि बीता हुआ समय कभी वापस नहीं आता। इसके विषय में किसी कवि ने कहा है, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परले हुए की बहुरी करेगो कब। समय के दुरुपयोग से हानि। समय एक ऐसा बहुमूल्य रत्न है जो चले जाने पर हाथ नहीं आता। स्वीट मार्टिन ने कहा है, ईश्वर एक बार एक ही क्षण देता है, दूसरा क्षण देने से पूर्व वह पहले वाले क्षण को ले लेता है। यदि किसी कार्य को उचित समय पर न किया जाए तो बाद में हाथ मलना पड़ता है। कुछ व्यक्ति तो ऐसे होते हैं जो व्यर्थ ही समय गवाते रहते हैं। वे आलस्य में निरंतर बैठे ही रहते हैं, अपना दैनिक कार्य भी समय पर पूरा नहीं करते हैं। ऐसे व्यक्ति को जीवन में अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। वे किसी भी कार्य में सफलता नहीं प्राप्त कर पाते, न ही उन्हें धन सम्मान की प्राप्ति होती है। जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उन्हें दूसरों का सहारा लेना पड़ता है। समय व्यतीत होने पर उसके हाथ निराशा ही आती है, क्योंकि समय का पंछी एक बार हाथ से उड़ गया तो दोबारा हाथ नहीं आता। कहा भी गया है, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। उपसंहार, समय निर्बाध गति से निरंतर चलता ही रहता है। अतः मनुष्य को जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए समय का पाबंद होना चाहिए। बचपन से ही प्रत्येक कार्य उचित समय पर करने की आदत डालनी चाहिए। हमें अपने जीवन में बीतने वाले एक एक क्षण का ठीक से उपयोग करना चाहिए, तभी हम प्रतिष्ठा के उच्च शिखर पर पहुंच सकेंगे। समय का सदुपयोग मनुष्य तथा देश दोनों के लिए हितकारी है। दहेज प्रथा एक सामाजिक अभिशाप। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, दहेज का अर्थ व स्वरूप। तीन, दहेज प्रथा के जन्म के कारण। चार, दहेज प्रथा के भयंकर परिणाम। पाँच, दहेज प्रथा रोकने के उपाय। छह, उपसंहार। प्रस्तावना। आज समाज को अनेक बुराइयों ने घेर रखा है, जैसे बेरोजगारी, महंगाई, दहेज प्रथा आदि। आज दहेज प्रथा की समस्या ने तो इतना विकराल रूप धारण कर लिया है कि यह समाज के लिए एक विकट समस्या बन गई है। लोग इसे सामाजिक कोढ़ या कलंक के नाम से भी पुकारते हैं। समाचार पत्रों में दहेज के कारण घटित घटनाओं को पढ़कर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दहेज का अर्थ व स्वरूप। दहेज वह संपत्ति है जो माता-पिता अपनी बेटी को विवाह में उपहार स्वरूप स्वेच्छा से देते हैं। प्राचीन काल में कन्या के विवाह के समय वस्त्र, आभूषण आदि दान दिए जाते थे, लेकिन धीरे-धीरे यह प्रथा विकसित होती गई और यह मांग वर पक्ष की ओर से होने लगी। वर पक्ष कार, टीवी, फ्रिज, एसी से लेकर गृहस्थी के पूरे सामान की मांग करते हैं। यदि कन्या का पिता दहेज देने में सक्षम नहीं है तो उसे अपनी कन्या के लिए सुयोग्य वर नहीं मिल पाता। ऐसी दशा में या तो वह कुंवारी रहती है या किसी अयोग्य वर के साथ उसे जीवन गुजारना पड़ता है। आज कन्या की श्रेष्ठता का कोई महत्व नहीं रह गया है। दहेज प्रथा के जन्म के कारण। यह दहेज प्रथा भारतीय समाज में कब और क्यों प्रचलित हुई, इस बात पर अगर विचार करें तो हम देखते हैं कि यह प्रथा अत्यंत प्राचीन है। हिमालय ने पार्वती के विवाह पर धन दौलत दिया था। तुलसीदास जी ने कहा है, दान दीन न जाई बखानी। दहेज प्रथा के जन्म के अनेक कारण हैं, जैसे अपनी ही जाति में विवाह करना, समाज में विवाह की अनिवार्यता, सही शिक्षा का अभाव, धन लिप्सा, रूढ़िवादिता, समाज में झूठी मान मर्यादा की रक्षा आदि। दहेज प्रथा के भयंकर परिणाम। दहेज प्रथा की इस विभीषिका ने समाज की नींव को हिलाकर रख दिया है। आज समाज में भाई बहन, पिता पुत्री के रिश्ते में कड़वाहट उत्पन्न हो गई है। समाज में पुत्री के जन्म पर लोगों के चेहरे पर उदासी छा जाती है और लड़की घर में भार स्वरूप समझी जाती है। माँ बाप दहेज पूरा नहीं कर पाते तो परिणाम लड़की को भुगतना पड़ता है। उसे तरह तरह की यातनाएं दी जाती हैं और जिंदा जला दिया जाता है।
जिन माँ बाप के पास दौलत नहीं होती, वे अपनी पुत्री का विवाह करने में असमर्थ होते हैं। ऐसे में लड़की में कुंठा की भावना उत्पन्न हो जाती है। वे आत्महत्या तक कर बैठती हैं। कभी-कभी तो माता-पिता स्वयं निराशा के कारण हताश होकर आत्महत्या कर लेते हैं। आजकल तो कन्या को जन्म लेने के पूर्व ही मार दिया जाता है। आखिर कब तक ऐसा होता रहेगा? दहेज प्रथा रोकने के उपाय। दहेज प्रथा रोकने का काम एक व्यक्ति नहीं कर सकता, क्योंकि अकेला चना फाड़ नहीं फोड़ सकता। इसके लिए समाज में सभी व्यक्तियों को सजग होना पड़ेगा। विशेषकर युवा वर्ग को आगे आना होगा। चूर किए मासूम स्वप्न सब, कन्या का जीवन मुरझाया। ओ मेरे युग के प्रहरी तू, इस कलंक का करो सफाया। यदि लड़के के विवाह के समय उनके पिता दहेज की मांग करें या लड़की के पिता दहेज देकर विवाह करें, तो ऐसी स्थिति में दोनों को ही विवाह से इनकार कर देना चाहिए। सरकार ने जो कानून बनाया है उसके पालन में सहयोग करना चाहिए। स्कूलों में शिक्षक भी इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। वे युवा वर्ग को दहेज का आदान प्रदान न करने के लिए शिक्षित कर सकते हैं। दहेज प्रथा की समाप्ति के लिए अंतरजातीय विवाहों को बढ़ावा मिलना चाहिए। लड़कियों को उच्च शिक्षा दी जानी चाहिए ताकि वह अपना जीवन निर्वाह कर सके। तब विवाह उनके लिए अनिवार्य नहीं होगा। उपसंहार। दहेज के दुष्परिणामों को देखते हुए इसे समाप्त करने के लिए कठोर कदम उठाना चाहिए। यदि इसे दूर करने में लापरवाही बरती गई तो समाज की नींव लड़खड़ा जाएगी। इसका अंत होने पर ही हमारे समाज का विकास हो पाएगा। अतः हम सबका यह नारा होना चाहिए कि दुल्हन ही दहेज है, दहेज रहित शादियां हमारा संकल्प है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, गांधी जी का जन्म स्थान एवं शिक्षा। तीन, गांधी जी के जीवन में माता जी के तीन वचन। चार, गांधी जी की अफ्रीका यात्रा। पांच, गांधी जी का आंदोलन रूपी जीवन। छह, उन्नीस सौ बयालीस के आंदोलन में गांधी जी। सात, उपसंहार। प्रस्तावना।
भगवान कृष्ण ने गीता में कहा है कि जब संसार में अत्याचार बढ़ जाते हैं, तब मैं उन्हें दूर करने के लिए अवतार लेता हूँ। भारत में अंग्रेजों के अत्याचार बहुत अधिक बढ़ गए थे। अपने देश के बने कपड़ों को यहाँ बिकवाने के लिए अंग्रेज शासकों ने यहाँ के जुलाहों के हाथ कटवा दिए थे। इसके अतिरिक्त किसान मजदूरों का बहुत अधिक शोषण हो रहा था। इन सब अत्याचारों को दूर करने के लिए महात्मा गांधी के रूप में ईश्वर ने अवतार लिया। गांधी जी का जन्म स्थान एवं शिक्षा। इस महान पुरुष को जन्म देने का श्रेय गुजरात काठियावाड़ के पोरबंदर स्थान को है। भारत इस प्रांत का चिर ऋणी रहेगा। 2 अक्टूबर अठारह का वह पवित्र दिन था, जिस दिन इस महापुरुष ने पृथ्वी पर अवतार लिया। आप मोहनदास करमचंद गांधी के नाम से प्रख्यात हुए। आपके पिता राजकोट के दीवान थे, इसलिए आपका बाल्यकाल भी वहीं व्यतीत हुआ। माता पुतलीबाई बहुत धार्मिक प्रकृति की एवं सती साध्वी स्त्री थीं, जिनका प्रभाव गांधी जी पर आजीवन रहा। इनकी प्रारंभिक शिक्षा पोरबंदर में हुई। कक्षा में वे साधारण विद्यार्थी थे। कक्षा में किसी सहपाठी से बातचीत नहीं करते थे। पढ़ाई में मध्यम वर्गीय छात्रों में से थे। अपने अध्यापकों का पूर्ण सम्मान करते थे। मैट्रिक की शिक्षा आपने स्थानीय स्कूलों में ही प्राप्त की। तेरह वर्ष की आयु में कस्तूरबा के साथ आपका विवाह हुआ। गांधी जी के जीवन में माता जी के तीन वचन। जब आप कानून पढ़ने विलायत गए, उस समय आप एक पुत्र के पिता भी बन चुके थे। आपने माता जी को दिए हुए तीन वचनों का पालन पूरी तरह किया। ये वचन थे, पर स्त्री की ओर बुरी नजर न रखना, शराब, मांस का प्रयोग न करना और सादा जीवन। अंत में ये ही तीन वचन, सत्यनिष्ठा, धर्मात्मा एवं महात्मा का उच्च पद प्राप्त करने में सहायक बने। विलायत में शिक्षा ग्रहण करते समय वे विलासिता से कोसों दूर रहे। वहां से बैरिस्टर बनकर स्वदेश लौटे।
गांधी जी की अफ्रीका यात्रा। गांधी जी ने मुंबई में आकर वकालत का कार्य आरंभ किया। किसी विशेष मुकदमे की पैरवी करने के लिए वे दक्षिण अफ्रीका गए। वहाँ भारतीयों के साथ अंग्रेज़ों का दुर्व्यवहार देखकर इनमें राष्ट्रीय भावना जागृत हुई। वहाँ पर उन्होंने सबसे पहले सत्याग्रह का प्रयोग किया, जिसमें उन्हें सफलता प्राप्त हुई। गांधी जी का आंदोलन रूपी जीवन। जब 1915 में भारत वापस आए तो अंग्रेज़ों का दमन चक्र जोरों पर था। रॉलेट एक्ट जैसे काले कानून लागू थे। सन 1919 में जलियांवाला बाग की नरसंहारी दुर्घटनाओं ने मानवता को नतमस्तक कर दिया था। उस समय अखिल भारतीय कांग्रेस परिषद केवल पढ़े लिखे मध्यम वर्गीय लोगों का एक वर्ग थी। देश की बागडोर लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के हाथ में थी। उस समय कांग्रेस की स्थिति इतनी अच्छी न थी। वह दो दलों में विभक्त थी। गांधी जी ने देश की बागडोर अपने हाथ में लेते ही इतिहास का एक नया अध्याय शुरू किया। सन 1926 में असहयोग आंदोलन का सूत्रपात करके भारतीय राजनीति को एक नया मोड़ दिया। इसके बाद 1928 में जब साइमन कमीशन भारत आया तो गांधी जी ने उसका पूर्ण बहिष्कार किया और देश का सही नेतृत्व किया। सन 1930 में नमक आंदोलन तथा डांडी यात्रा का श्री गणेश किया। 1942 के आंदोलन में गांधी जी। 1942 के अंत में द्वितीय महायुद्ध के साथ अंग्रेज़ों भारत छोड़ो आंदोलन का बिगुल बजाया और कहा, यह मेरी अंतिम लड़ाई है। वे अपने अनुयायियों के साथ गिरफ़्तार हुए। इस प्रकार अंत में 15 अगस्त 1947 को अंग्रेज़ यहाँ से विदा हुए। पाकिस्तान और हिंदुस्तान दो देश बने। जब भारतीय लोग अपनी नवागंतुक आज़ादी देवी का स्वागत हर्षोमत होकर कर रहे थे तो यह मानवता का पुजारी, शांति का अग्रदूत भाई भाई के खून से पीड़ित मानवता को अपने सदुपयोग रूपी मरहम का लेपन करता हुआ गली गली और कूचे कूचे में शांति की अलग जगा रहे थे।
उपसंहार। स्वतंत्रता के पुजारी बापू गांधी 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे की गोली का शिकार हुए। अहिंसा का सबसे बड़ा उपासक हिंसा की भेंट चढ़ गया। चाहे बापू भौतिक रूप से हमारे मध्य नहीं है तो भी उनके आदर्श इस महान देश का पथ प्रदर्शन करते रहेंगे। गांधी जी मरकर भी अमर हैं, क्योंकि उनके आदर्श आज भी हमारा मार्ग प्रशस्त कर रहे हैं। भिखारी की आत्मकथा। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, भिखारी का कष्टकारी जीवन। तीन, भिखारी की परिस्थिति। चार, भिखारी की वेदना। पाँच, उपसंहार। प्रस्तावना। भिखारी। जी हाँ, मैं एक भिखारी हूँ। मैं अपनी कहानी आपको क्या सुनाऊं? मेरी झुकी हुई कमर, धसी हुई आँखें, छुरियों भरा चेहरा, कांपती गर्दन और मेरे हाथों का यह भिक्षा पात्र ही मेरी कहानी कह रहे हैं। परंतु एक दिन मेरी दशा ऐसी न थी। मुझे याद आते हैं वे दिन जब मेरा अपना सुखी परिवार था। लक्ष्मी के समान मेरी पत्नी थी, फूल के समान महकते मेरे दो बच्चे थे। वे दिन भर कोयल की भांति चहकते रहते। मैं कपड़ा बुनने की एक मिल में नौकर था। काम करने के बाद जब मैं शाम को अपने घर लौटता तो पत्नी मधुर मुस्कान से मेरा स्वागत करती। बच्चे मेरी गोद में बैठने के लिए मचल उठते। मैं अपने भाग्य को सराहता, प्रभु को लाख लाख धन्यवाद देता। मेरे सुखों को देखकर लोग ईर्ष्या करते। मैं अपने भाग्य पर फूला न समाता। मैं सदैव ठीक समय पर काम पर पहुँचता। काम करने में मेरा मन लगता। मेरे मन में अधिक से अधिक काम करके अधिक से अधिक धन कमाने की चाह रहती, परंतु शायद विधाता को वह सब कुछ मंजूर नहीं था। भिखारी का कष्टकारी जीवन। एक बार नगर में महामारी फैली। उस महामारी में मेरे अभागे अबोध बच्चों की माँ उन्हें बिलखता छोड़कर चली गई। पत्नी की मृत्यु से मेरा दिल टूट गया। मुझे उस समय कुछ न सूझता था, परंतु मुझे जीना पड़ा, अपने लिए नहीं, अपने बच्चों के लिए।
अब मेरा मन काम में नहीं लगता था। काम पर पहुँचने में भी प्रायः देर हो जाती। वहाँ पहुंचकर भी उन अबोध बच्चों के चेहरे मेरी आँखों के सामने घूमते रहते। कभी-कभी पत्नी की मूर्ति भी मेरी आँखों के सामने आकर खड़ी हो जाती। बच्चों का लालन पालन मेरा धर्म था। मैं उन्हें प्राणों से अधिक प्यार करता था। मैं उनके होठों पर मुस्कान लाने की भरसक चेष्टा करता, परंतु उनके मानस पटल से उनकी माँ की मूर्ति न हटती। वे बात बात पर माँ की रट लगाने लगते। उनकी करुण पुकार को सुनकर मेरा धैर्य भी विचलित हो उठता और आँखें गीली हो जाती। बच्चों के लालन पालन के कारण मैं बहुत दिन तक मिल भी न जा सका और परिणाम स्वरूप मुझे एक दिन अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा। भिखारी की परिस्थिति, परंतु पेट की ज्वाला कैसे बुझती? तीन प्राणियों के जीवन की रक्षा कैसे होती? जमा पूंजी तो घर में थी ही नहीं। लोगों ने उधार देना भी बंद कर दिया। धीरे धीरे घर की चीज़ें बिकने लगी। मैं घर पर पड़ा पड़ा भगवान को कोसता रहता। कुछ दिन के बाद मुझे ज्वर ने घेर लिया। बड़ा लड़का बुरी संगत में पड़ने के कारण हाथ से निकल गया। एक दिन ऐसा भी आया जब वह किसी साधु के बहकावे में आकर घर ही छोड़कर भाग गया। छोटे लड़के के चेचक निकली और कुछ दिन में ही उसकी माँ ने उसे अपने पास बुला लिया। भिखारी की वेदना, पत्नी और बच्चे के बिना मेरे जीवन में सूनेपन के अतिरिक्त और रही क्या गया था। मुझे जीवन से विरक्ति हो गई। न जाने मैंने कितनी बार भगवान से मृत्यु के लिए प्रार्थना की, किंतु विधाता ने मेरी एक न सुनी, क्योंकि वह भी मुझसे रूठ चुका था। धीरे धीरे सब कुछ बदल गया। मैं भी भला कैसे न बदलता। एक दिन ऐसा भी आया जब पेट की ज्वाला ने मान अपमान और लज्जा ग्लानि भुलाकर मुझे चौराहे पर खड़ा करके मेरे हाथ में यह भिक्षा पात्र थमा दिया। आज मैं चौराहे पर खड़ा हूँ। कोई व्यक्ति मेरी ओर सिक्का फेंककर गर्व मिश्रित संतोष का अनुभव करता है। कोई मुझे अपेक्षा पूर्वक देखकर आगे बढ़ने का आदेश देता है और कोई मुझे कमा कर खाने का उपदेश देने लगता है। उपसंहार, आज मुझे अपना जीवन भार स्वरूप लगता है। मैं नहीं जानता कि मुझे इस जीवन का भार कब तक ढोना है और क्यों ढोना है। क्रिसमस। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, क्रिसमस का त्योहार। तीन, ईसा मसीह का जन्म।
चार, ईसा मसीह के सुविचार, उपदेश। पाँच, पच्चीस दिसंबर का महत्व। छह, उपसंहार। प्रस्तावना, जब संसार में अत्याचार बढ़ जाते हैं, घृणा फैल जाती है। लोग एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं, परस्पर प्रेम नहीं रहता है, सहनशीलता नष्ट हो जाती है। तब ऐसे महापुरुष का जन्म होता है जो इन सब प्रकार के कष्टों को सहकर इन सब बुराइयों को दूर करने का प्रयत्न करता है। क्रिसमस का त्योहार, यह ईसाई के मत के मानने वालों का सबसे बड़ा और सबसे पवित्र त्योहार है। इस दिन महात्मा प्रभु ईसा मसीह का जन्म हुआ था। अपने महापुरुष की पवित्र स्मृति में ईसाई मत के मानने वाले इस त्योहार को बड़ी श्रद्धा भक्ति के साथ मनाते हैं। इस दिन से बड़ा दिन होने लगता है। काम से प्रेम करने वाले इस दिन को बड़ा दिन कहकर खुशी मनाते हैं, क्योंकि दिन के बड़े होने से उन्हें काम करने के लिए अधिक समय मिलेगा। ईसा मसीह का जन्म। ईसा, प्रभु ईसा मसीह के जन्म के काल में लोग अंधविश्वास में पड़े हुए थे। वे अनेक देवी देवताओं की पूजा करते थे। शासक बड़ा अत्याचार कर रहे थे। प्रभु ईसा मसीह की माता मारिया अत्याचारों से दुखी थी। वह दुखी होकर केथलहेम चली गई। वहीं एक पशुशाला में उनका जन्म हुआ। ईसा मसीह के सुविचार, उपदेश। ईसा मसीह जब समर्थ हो गए, तब उन्होंने समाज में प्रवेश किया। उन्होंने देखा कि लोग आपस में लड़ झगड़ रहे हैं, एक दूसरे से प्रेम नहीं कर रहे हैं, उनमें सहनशीलता नहीं है, एक दूसरे की सहायता नहीं कर रहे हैं। तब उन्होंने लोगों को उपदेश दिए, ईश्वर एक है, हम सब उसी की संतान हैं। हम सब यदि प्रेम से रहेंगे तो वह हम सब पर प्रसन्न होगा। मनुष्य सेवा ही ईश्वर की सच्ची सेवा है। तुम लोग सहनशील बनो। छोटी छोटी बातों के लिए एक दूसरे के खून के प्यासी मत बन जाओ। लोगों पर इनके उपदेशों का अच्छा प्रभाव पड़ा। लोग इन्हें ईश्वर का अवतार मानकर इनकी पूजा करने लगे। धर्म के ठेकेदारों के स्वार्थ में बाधा पड़ी। वे इनसे चलने लगे। उन्होंने शासकों से इनकी शिकायत की। शासकों ने इनकी शिकायत करने वालों को ठीक मान लिया और इन्हें फांसी की सजा दे दी। उन्होंने फांसी के तख्ते पर झूलते हुए यही कहा, भगवान, इनकी बुद्धि को सुधार तथा इनके अपराधों को क्षमा कर। 25 दिसंबर का महत्व।
प्रभु ईसा मसीह यद्यपि आज संसार में नहीं है, किंतु संसार के सब ईसाई इनको याद करते हैं, उनकी स्मृति में उत्सव मनाते हैं, उनके उपदेशों से लाभ उठाते हैं। अतः वे आज भी अपने यश रूपी शरीर से जीवित ही हैं। प्रभु ईसा मसीह की स्मृति में ईसाई लोग 25 दिसंबर को बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। गिरजाघरों में जाते हैं, वहां सब मिलकर प्रार्थना करते हैं। भिन्न भिन्न प्रकार के फ्रांसी ड्रेस पहनते हैं, मिठाइयाँ खाते और खिलाते हैं। घरों में क्रिसमस पेड़ लगाते हैं, उन पर बच्चों के लिए अनेक उपहार लगाते हैं। रात को बच्चों के लिए अनेक उपहार लाते हैं। रात को बच्चों के कपड़ों या मोजों में मिठाई रख देते हैं। प्रातःकाल मिठाई देखकर वे खुश हो जाते हैं। जब वे पूछते हैं कि मिठाई कहाँ से आई, तब माता-पिता कहते हैं कि प्रभु ईसा मसीह रख गए थे। बच्चे बड़े प्रेम से मिठाई खाते हैं। उपसंहार। प्रभु ईसा मसीह के चरित्र से हमको प्रेम, दया, सहानुभूति, सेवा, सहनशीलता आदि की शिक्षा मिलती है। हमें चाहिए कि हम उनके उपदेशों को जीवन में उतारें, उनके उपदेशों का प्रचार करें। उनके उपदेशों पर चलने से लोगों में प्रेम भाव बढ़ेगा, घृणा दूर होगी, सहनशीलता आएगी, लोग एक दूसरे के अपराध को सह लेंगे, समाज में प्रेम होगा, कष्ट दूर होगा। अतः हमें उनके उपदेशों के अनुसार काम करना चाहिए। बसंत ऋतु का वर्णन। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, बसंत ऋतु में प्रकृति की छटा। तीन, बसंत ऋतु में सुहाना मौसम। चार, लोगों द्वारा बसंत ऋतु का आनंद। पांच, बसंत ऋतु का त्योहारिक महत्व। छह, उपसंहार। प्रस्तावना। सभी देशों में ऋतुओं का बहुत महत्व है। प्रत्येक ऋतु के अनुसार प्रकृति का रूप रंग बदलता है, उसके प्रभाव में अंतर आता है, उसका स्वभाव बदल जाता है। वह कभी शीतल, कभी गर्म, कभी सरस और कभी नीरस हो जाता है। भारत में छह ऋतुएं होती हैं।
बसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत और शिशिर। बसंत ऋतु का आरंभ भारतीय पंचांग के अनुसार चैत्र वैशाख मासों में अर्थात मार्च अप्रैल महीनों में होता है। बसंत ऋतुओं का आरंभ भारतीय पंचांग के अनुसार चैत्र वैशाख मासों में अर्थात मार्च अप्रैल महीनों में होता है। बसंत ऋतुओं का राजा है। राजा की सवारी बहुत आगे से आरंभ हो जाती है और बहुत लंबी होती है। ऋतुराज बसंत का आना भी अपने समय से बहुत पहले हो जाता है। इसका आरंभ माघ शुक्ला पंचमी अर्थात जनवरी के अंत से हो जाता है। इस बसंत पंचमी को श्री पंचमी भी कहते हैं। बसंत ऋतु में प्रकृति की छटा। प्रकृति ऋतुओं के राजा बसंत का स्वागत करती है। वृक्ष अपने नए नए रंग बिरंगे फूलों का हार उसके गले में डालते हैं। कोयल गाना गाती है, भौरे अपने मधुर गुंजन से मजीरे बजाते हैं, कलियां चटकारा देती हैं। खेतों में फूली पीली सरसों उसे सुनहरी शॉल उड़ाती हैं। शीतल मन समीर वायु उस पर पंखा ढुलाती है। पुष्प से चूने वाला मधु उसे मधु शराब पिलाता है। अनार, आम आदि अनेक फल उसके स्वादिष्ट भोजन के रूप में उपस्थित हो जाते हैं। बसंत ऋतु में सुहाना मौसम। बसंत ऋतु में मौसम बहुत सुहावना हो जाता है। इस ऋतु में न अधिक जाड़ा और न अधिक गर्मी रहती है। वनों, उपवनों, खेतों तथा क्यारियों की शोभा बहुत सुंदर और चित्त को आकर्षित करने वाली हो जाती है। शीतल, मंद, सुगंध वायु चलती है, जिससे शरीर में नई चेतना और फुर्ती आ जाती है। घूमने में बड़ा आनंद आता है। कहा भी गया है कि बसंत में घूमना स्वास्थ्य बढ़ाने वाला होता है। लोगों द्वारा बसंत ऋतु का आनंद। जहां प्रकृति में मादकता, मस्ती आती है, वहीं बालकों से लेकर वृद्धों तक में मस्ती आ जाती है। लोग पीले पीले कपड़े पहनकर और गेंदे के पीले पीले फूल लेकर बसंत के स्वागत के लिए निकल पड़ते हैं। मंदिरों में इस दिन विशेष उत्सव मनाए जाते हैं। वृंदावन में रंग जी का सुंदर और सजा हुआ कमरा केवल इसी दिन भक्तों के दर्शन के लिए खुलता है।
संस्कृत, Hindi और उर्दू के कवियों ने बसंत ऋतु का बहुत सुंदर वर्णन किया है। उर्दू के कवि मियाँ नजीर की वार्षिक पुण्यतिथि इसी दिन ताजगंज में उनकी स्मृति के रूप में मनाई जाती है। इसी दिन उत्सवों का आयोजन होता है। बाजों की मधुर ध्वनि से वातावरण मधुर हो जाता है। मंदिरों में सरस्वती का पूजन होता है। बसंत ऋतु का त्योहारिक महत्व। होली का त्योहार बसंत ऋतु का सबसे अच्छा त्योहार है। होली की स्थापना बसंत पंचमी के दिन होती है। फागुन शुक्ल पक्ष की पूर्णमासी को होलिका का दहन किया जाता है। उपसंहार, संक्षेप में बसंत ऋतु फूलों की ऋतु है। फूलों की ऋतु स्वास्थ्य की ऋतु है। इस ऋतु में पशुओं, पक्षियों और नर नारियों में नई मस्ती आ जाती है। लोग प्रसन्नता से झूम उठते हैं और आनंद से भर जाते हैं। समाचार पत्र का महत्व। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, समाचार पत्र जीवन का आवश्यक अंग। तीन, भारत में पत्रकारिता का विकास। चार, समाचार पत्र विचारों के प्रसार का साधन। पाँच, समाचार पत्र में उपलब्ध सामग्री। छह, समाचार पत्र की कार्य प्रणाली। सात, समाचार पत्रों का पक्षपात पूर्ण रूप। आठ, उपसंहार। प्रस्तावना। मनुष्य सामाजिक प्राणी है। वह अपनी बात दूसरे से कहता है और दूसरे की बात को सुनता है। संदेश भेजने और संदेश पाने की इच्छा अनादिकाल से चली आई है। मनुष्य अपने पड़ोसी, कुटुंबी और संबंधी का समाचार जानने के लिए सदा उत्सुक रहता है। यात्रा के साधनों के बहुत तेज हो जाने के कारण अब वह देश की ही नहीं, विदेशों के भी समाचार जानना चाहता है। उसकी इस जिज्ञासा वृत्ति को जानने की इच्छा को समाचार पत्र शांत करते हैं। समाचार पत्रों का यही महत्व है। समाचार पत्र जीवन का आवश्यक अंग। आज समाचार पत्र जीवन का एक आवश्यक अंग बन गया है। समाचार पत्र की शक्ति असीम है। आज की वैज्ञानिक शक्तियां इससे बहुत पीछे हट गई हैं। प्रजातंत्र शासन में तो इसका और भी अधिक महत्व है।
देशोन्नति एवं अवनति समाचार पत्रों पर ही निर्भर करती है। भारत में पत्रकारिता का विकास। भारत में पत्रकारिता का विकास यहाँ के राष्ट्रीय आंदोलन के साथ ही हुआ। यहाँ के प्रत्येक राष्ट्रीय नेता ने किसी न किसी पत्र द्वारा ही सार्वजनिक संपर्क स्थापित किया। सन 1818 ई में राजा राम मोहन रॉय का बंगाल गैजेट निकला। फिर गांधी जी के यंग इंडिया और हरिजन दो पत्र अंग्रेज़ी और Hindi में प्रकाशित हुए। इसी प्रकार सुरेंद्रनाथ बनर्जी, लाला लाजपत राय, लोकमान्य तिलक सब एक न एक पत्र साथ लेकर आए। लाला जी का पीपल्स तथा तिलक जी का केसरी उल्लेखनीय पत्र हैं। समाचार पत्र विचारों के प्रसार का साधन। आजकल समाचार पत्र जनता के विचारों के प्रसार का सबसे बड़ा साधन है। वह धनिकों की वस्तु न होकर जनता की वाणी है। वह शोषितों और दलितों की पुकार है। आज वह जनता का माता पिता स्कूल कॉलेज, शिक्षक, थिएटर, आदर्श और उत्प्रेरक परामर्शदाता और साथी सब कुछ है। वह सच्चे अर्थों में जनता के विचारों का प्रतिनिधित्व करता है। समाचार पत्र निराश्रितों का सबसे बड़ा आश्रय है। समाचार पत्र में उपलब्ध सामग्री। तीन चार रुपए के समाचार पत्र में क्या नहीं होता? कार्टून, देश भर के महत्वपूर्ण और मनोरंजक समाचार, संपादकीय लेख, विद्वानों के लेख, नेताओं के भाषणों की रिपोर्ट, व्यापार व मेलों की सूचनाएँ और विशेष संस्करणों में स्त्रियों व बच्चों के उपयोग की सामग्री, पुस्तकों की आलोचना, नाटक, कहानी, धारावाहिक, उपन्यास, हास्य, व्यंग्यात्मक लेख आदि विशेष सामग्री रहती है। समाचार पत्र की कार्यप्रणाली। समाचार पत्र सामाजिक कुरीतियाँ दूर करने के लिए बड़े सहायक हैं। समाचार पत्र की खबरें बड़े बड़ों के मिजाज ठीक कर देती हैं। सरकारी नीति के प्रकाशन व उसके खंडन का समाचार पत्र सुंदर साधन है। इनके द्वारा शासन में सुधार भी किया जा सकता है। शासन की बागडोर जिस लोकसभा के दल के हाथ में है, उसकी विस्तृत खबरें निकलती हैं। इस प्रकार समाचार पत्र परोक्ष नीति से उन पर भी अपना अंकुश रखते हैं।
समाचार पत्रों का भय बड़ी बड़ी महान शक्तियों को अभिमान के मत से दूर रखता है। विज्ञापन आज के युग में बड़ा महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर रहे हैं। प्रायः लोग विज्ञापनों वाले पृष्ठ को अवश्य पढ़ते हैं, क्योंकि इसी के सहारे वे अपनी जीवन यात्रा का प्रबंध करते हैं। समाचार पत्रों का पक्षपात पूर्ण रूप। कुछ समाचार पत्र सीमित विचारधाराओं में बंधे होते हैं। पत्र सरकारी नीति की भी पक्षपातपूर्ण विवेचना करते हैं। कुछ सांप्रदायिक विचारों को लेकर चलते हैं और प्रत्येक बात में अपनी मनोवृत्ति की छाप छोड़ते हैं। परिणाम यह होता है कि सामान्य पाठक एक ही समाचार के विभिन्न स्वरूप कई समाचार पत्रों में देखकर भौचक्का हो जाते हैं। वे ठीक और गलत का निर्णय नहीं कर पाते हैं। उपसंहार। अंततः यह कहना आवश्यक है कि समाचार पत्रों का बड़ा महत्व है, पर उनका उत्तरदायित्व भी है कि उनके समाचार निष्पक्ष हों, किसी विशेष पार्टी या पूंजीपति के स्वार्थ का साधन न बने। आजकल के भारतीय समाचार पत्रों में यह बड़ी कमी है। जनता की वाणी का ऐसा दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। फिर भी वह निर्विवाद है कि भारत में पत्रकारिता का भविष्य उज्जवल है, विशेषकर Hindi समाचार पत्रों का। पत्र संपादक को अपना दायित्व भली प्रकार समझना चाहिए। भारत की सांस्कृतिक एकता एवं अखंडता। रूपरेखा एक, प्रस्तावना। दो, भारत की भौगोलिक स्थिति। तीन, भारत की सांस्कृतिक एकता। चार, सभी धर्मों का एक दूसरे से जुड़ाव। पाँच, राष्ट्रीय एकता को खतरा। छह, उपसंहार। प्रस्तावना, किसी भी देश की समृद्धि एवं विकास के लिए उसकी सांस्कृतिक एकता अत्यंत आवश्यक होती है। सांस्कृतिक एकता ही वह आधार है जिस पर उस देश में रहने वाली विभिन्न जातियां और संप्रदाय एक राष्ट्र के रूप में एकताबद्ध रहते हैं। यह एकता ही राष्ट्र प्रेम, अखंडता और राष्ट्र के विकास के लिए चेतना जगाती है। भारत की भौगोलिक स्थिति। भारत एक विशाल देश है जो अनेक भौगोलिक भूखंडों में बटा हुआ है, जिसमें अनगिनत जातियां रहती हैं जो भिन्न-भिन्न धर्मों में विश्वास रखती हैं। उनके अलग-अलग सामाजिक रीति रिवाज हैं, अलग-अलग भाषा में वेशभूषाएं तथा खान-पान हैं। इन सब भिन्नताओं के होते हुए भी भारत सदैव से एक राष्ट्र के रूप में भावात्मक एकता में आबद्ध है। इस एकता को परस्पर भावनात्मक स्तर पर जोड़ती है। भौगोलिक सीमाएँ तथा भिन्नताएँ भी इसमें बाधक नहीं बनती। महात्मा बुद्ध और महावीर के विचारों ने देश की एकता की जड़ों को और गहरा किया है। चैतन्य महाप्रभु, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद यद्यपि बंगाल में हुए, परंतु सारा देश उनसे प्रभावित हुआ। भारत की सांस्कृतिक एकता। भारत की इस सांस्कृतिक एकता का मूल कारण है उसका दार्शनिक दृष्टिकोण और धार्मिक भावना। भारतीय दर्शन में अनेकता में एकता का समावेश है। यह दार्शनिक विचारधारा ही इस विशाल देश को विभिन्नता रहते हुए भी एकता में बांधे हुए है। दार्शनिक दृष्टिकोण ही देश की धार्मिक एकता का मुख्य आधार है। देश में अनेक धार्मिक विचारधाराएँ जन्मी और पनपी। सभी धर्मों का एक दूसरे से जुड़ाव। भारत में सभी के मूल में एक ही धर्म भावना काम करती है। इसलिए हिंदू भगवान महावीर और बुद्ध को अवतार मानते हैं। तो बौद्ध और जैन धर्मावलंबी रामकृष्ण को भी इसी श्रद्धा से देखते हैं। सिख गुरुओं ने अपने धर्म ग्रंथों में राम की महिमा गाई है। खान पान वेशभूषा, सामाजिक रीति रिवाज आदि सभी में एक रूपता दृष्टिगत होती है। यहाँ तक कि सभी एक दूसरे के धर्म स्थानों में प्रार्थना करने जाते हैं। इस सांस्कृतिक एकता के लिए मुसलमान विद्वानों का भी योगदान है। अनेक सूफी कवियों ने हिंदू कथाओं को आधार बनाकर काव्यों की रचना की है, जिनमें भारतीय संस्कृति का उच्च कोटि का वर्णन है। रसखान, शेख, आलम, नजीर आदि अनेक कवियों ने कृष्ण भक्ति के सरस काव्य की रचना की है। राष्ट्रीय एकता को खतरा। यद्यपि भारत सदियों से सांस्कृतिक रूप में एकताबद्ध रहा है, ऐसा नहीं है कि कभी झगड़े नहीं हुए। झगड़े हुए, किंतु उनसे कभी सांस्कृतिक एकता पर आँच नहीं आई और न कभी देश के विघटन का प्रश्न ही उठा। लेकिन आज देश की एकता को भयंकर खतरा पैदा हो गया है। भाषा, प्रांत, नदी के पानी के प्रश्न, क्षेत्रीय सीमाएँ आदि अनेक प्रश्न उठकर राष्ट्र की सांस्कृतिक एकता को खतरा पैदा कर रहे हैं।
आज देश के विघटन का मूल कारण है स्वार्थों की राजनीति। सत्ता से जुड़े हुए राजनीतिक स्वार्थ आज जातीय, भाषाई, धार्मिक, प्रांतीय आदि विदेशों की आंख फैला रहे हैं। उपसंहार। आज भारत की सांस्कृतिक एकता का प्रश्न जितना महत्वपूर्ण बन गया है, उतना भारतीय इतिहास में कभी नहीं रहा। अगर देश की सांस्कृतिक एकता छिन्न भिन्न होती है तो देश फिर से गुलाम बन सकता है। इसीलिए देश की सांस्कृतिक एकता का प्रश्न देश की सुरक्षा, अखंडता और आजादी की रक्षा का प्रश्न बन गया है। अतः आज देश की सांस्कृतिक एकता को बनाए रखना, उसे और मजबूत करना सभी देशवासियों का परम कर्तव्य हो गया है।